त्योंथर जन्पत पंचाय छेत्र अंतरगत घूमा गाउ में इस्थित ओपन वेयर हाउस से अनाज सड़ने का मामला प्रकास में आया है जिसके बाद मामले पर कलेक्टर के द्वारा तुरंथ ही जांच टीम का गठन कर उचित कारेवाही की बात की गई है बताया जा रहा है कि वेयर हाउस की मैनेजर की लापरवाही के चलते गूमा गाउ में इस्थित वेयर हाउस में उचित रख रखाओ ना होने के कारण 20,000 मैट्रिक टन अनाज खराब हो गया जिसमें गेहू और धान सामिल है दरासल सरकार के द्वारा किसानों से अनाज खरीदा जाता है जिसे सुरक्षित रखने के लिए प्रसासन के द्वारा वेयर हाउस का जहारा लिया जाता है परन्त ओपन वेयर हाउस में भी उचित रख रखाओ ना होने के चलते अनाज खराब हो जाते हैं ऐसा ही ताजा मामला सामने आया है रीवा जिले के 33 जनपत पंचायच छेदर से जहां घूमा गाउ में इस्तित वेयर हाउस में मैनेजर की लापरवाही के चलते 20,000 मैट्रिक टन अनाज खराब हो गया और बद्बू मारने लगा इसके बाद इस्थानिये लोगों ने मामले की शिकायत प्रसासनिक अधिकारियों से की और तब पता चला की घूमा गाउ में इस्तित वेयर हाउस में 60,000 मैट्रिक टन अनाज रखने की विवस्था है पर अंतु प्रसासन की द्वारा वहां पर अधिक मात्रा में अनाज का भंडारन कराया गया जिसकी वज़े से सही रख परवाही के चलते सडन मारने लगी हाला कि मामले की जानकारी लगते ही तुरंत रीवा कलेक्टर मनोज पुस्प ने मामले पर जांच टीम का गठन किया है अपर कलेक्टर सैलेंसिंग की माने तो जांच रिपोर्ट आने के बाद वे उचित का रिवाही भी करेंगे बीरो र कि सूचना आई है कि भूमा वारा वे रहूस है वहां पर कुछ मात्रा में धान का खराब होने की सूचना है वहां के साफ से भी संबंद में चर्चा की गई है अन्य जिम्मेदार अधिकार्यों को भेजा गया है इसका अनुसार जो जिम्मेदार लोग होंगे इनकी वज़े से यह खरावी होई है के खिलाब कारवाही जो भी नयायोचित कारवाई है वो की जाई है हमारे कुछ वेरहाउसे इसे हैं जो सामाने तोर पर नीचली इस्थानों पर या वह बार इसका मौसम भी है तो हम लोग यह प्रयास करेंगे कि आगे से इसे वेरहाउस जिन में थोड़ा सा इस तरह की स्थिति है यह पुराने रिकार्ट से ठीक नहीं रहे हैं खराब हुआ उनको बदलने का प्रयास ही